शुरू करते हैं आपकी worksheet no 16, ये आपकी एट्थ क्लास की वर्कशीट है हिंदी की। तो पहले इसे आप लोग अच्छे से लेबल कर लेंगे, डेट डाल देंगे, अपना नाम, अपने टीचर का नाम, क्लास, सब कुछ आप लोग लिख लेंगे। आज हम लोग क्या पढ़ेंगे, कबीर की साखी, है ना। ये आज हम लोग तीसरी बार इस वर्कशीट को पढ़ेंगे, मतलब इस चैप्टर की तीसरी पार्ट है ये एक तरह से। चार ता-, चार साखियाँ अभी तक हम लोग पढ़ चुके हैं। आज देखते हैं इसमें हमें कितनी और पढ़ना है। तो देखिए यहाँ पे आपको एक कबीर दास जी और उनकी जीवनी दी गई है, जो कि आप लोगों के पेपर में नहीं आती है, लेकिन आप लोगों को याद करना बनता है, इसे आप पढ़ें ताकि अगर कोई कभी आपसे पूछे कि क्या आप लोग कबीर दास जी को जानते हैं, कौन थे, कब पैदा हुए, कब वो यहाँ उनकी मृत्यु हुई, वो किस भाषा में लिखते थे या क्या लिखते थे, तो आप उनको बता सकें। तो इसको आप लोग पढ़ लेंगे। ये हम पहले दो वर्कशीट्स में पढ़ चुके हैं, इसलिए इसमें नहीं पढ़ाऊंगी। यहाँ आपको देखिए साफ-साफ दिख रहा है, आप लोग इसे खुद पढ़ लेंगे। अब क्या लिखा है बच्चों, अब तक हम कबीर दास जी की चार साखियाँ पढ़ चुके हैं, जिनमें उन्होंने जीवन से जुड़े आचरण, व्यवहार और आदर्शों की चर्चा की। आज हम कबीर की साखियाँ से इस पाठ के अंतिम साखी को समझने का प्रयास करेंगे। आइए पढ़ते हैं। यानी इस तरह से इस पाठ में कुल आपकी पांच साखियाँ थी, जिसमें से चार हम पहले पढ़ चुके हैं। अभी आपकी आखिरी की बची है पांचवी, तो हम इसे पढ़ लें। जग में बोरी कोई नहीं, जो मन शीतल होए, या आपा को डारी दे, दया करे सब कोई। अब इसका भावार्थ क्या है, देखिए यहाँ कबीरदास जी कह रहे हैं, इन पंक्तियों में कबीरदास जी कहते हैं कि जिसका मन शांत और शीतल है उसका संसार में कोई बैरी या शत्रु नहीं होगा। यानी कि जब आप किसी के साथ बुरा नहीं करेंगे तो कोई आपके साथ भी बुरा नहीं करेगा। यदि मनुष्य अपने अहंकार का त्याग कर दे तो हर कोई एक दूसरे के प्रति समान रूप से दया भाव रखे। यानी अगर हम अपने अंदर से ये हटा दें कि हम बहुत काबिल हैं, एग्जाम्पल के तौर पे देखिए मैं वो ज़्यादा एक्टिंग नहीं करूँगी, है ना, लेकिन मैं आप लोगों को बताऊँ, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अब अगर मैं कहूँ कि मैं बहुत काबिल हूँ, बहुत पढ़ी लिखी हूँ और आप लोग मुझे हेलो मैम या गुड मॉर्निंग मैम या इस तरह से करके मैसेज करें और मैं आपके उन मैसेजेस का रिप्लाई ना करूँ, हम्म, तो क्या इसके अंदर मेरे अंदर ना अहंकार आ जाएगा कि मतलब मैं तो बहुत काबिल हूँ, मैं तुम लोग को क्यों रिप्लाई करूँ, मैं बहुत बिजी हूँ, है ना। बट देखिए मैं आप लोग का रिप्लाई इसलिए नहीं करती कि मैं वाकई बिजी हूँ, क्योंकि मुझे अपना भी पढ़ना होता है ना। चलिए खैर वो तो बात की बात है, लेकिन मैं आपको एक एग्जांपल दे रही हूँ कि अगर मैं ऐसा करूँगी, आपका रिप्लाई नहीं करूँगी, मुझे जैसे ही मौका मिलता है जो कि मैं करती हूँ हर बार, लेकिन अगर मैं रिप्लाई नहीं करूँगी तो क्या होगा, आप लोग मेरी वीडियो देखना बंद कर देंगे कि ये मैम तो बहुत ज़्यादा एक्टिंग में रहती है, हमारी बात नहीं सुनती, है ना। सेम उसी तरह से बोल रहे हैं कि अगर कोई मनुष्य अपने अंदर इस तरह की एक्टिंग को रखता है कि भाई हम पढ़े लिखे हैं या हम बहुत काबिल हैं या हम बहुत पैसे वाले हैं, तो क्या होता है कि उसकी ना वो दूसरों के प्रति प्यार को नहीं ला पाता फिर, फिर उसको लगता है कि हर कोई मुझसे छोटा है, हर कोई मुझसे कमतर है। तो इसीलिए कह रहे हैं कि हमेशा हमें जो है अपने दिल से ये सारी चीज़ें निकाल देना चाहिए कि हम बड़े हैं, हम पैसे वाले हैं या हम रिच हैं। इस तरह से कोई भी चीज़ अपने दिमाग में नहीं रखनी चाहिए। अगर हम ऐसा करते हैं, अपने अहंकार को अगर त्याग देते हैं तो हमारे क्या होगा कि हम दूसरों के प्रति प्यार और मोहब्बत का इजहार कर सकेंगे, उसके लिए दया का भावना भी हमारे अंदर पैदा होगी। यानी अगर किसी को चोट लगेगी तो उसका दर्द हमें भी महसूस होगा कि भाई इनको चोट लगी है। हम्म। इसीलिए मनुष्य को संसार में अहंकार और स्वार्थ की जगह मित्रता और दया भाव फैलाना चाहिए। यानी इसी वजह से इंसान को हमेशा प्यार मोहब्बत से और दोस्ती के साथ रहना चाहिए। अगर किसी को किसी चीज़ की ज़रूरत है तो उसकी प्रॉब्लम को समझते हुए उसकी हेल्प करना चाहिए, ना कि उसको उस वक्त नीचे और जलील दिखाना चाहिए, है ना? तो वही चीज़ यहाँ कबीरदास जी समझाने की कोशिश कर रहे हैं आप लोगों को। देखिए, मैंने अपनी पहली worksheet जो हम लोग ने कबीर की साखी की पहली worksheet बनाई थी, उसमें ये बात आप लोगों को बहुत अच्छे से समझाई थी कि ये जो ये जो आपकी साखियाँ वगैरह होती हैं, ये इसका मतलब ये नहीं है कि ये सिर्फ उसी दौर में होती है। ये बड़े बड़े शायर ऐसे लिखते हैं कि ये आपकी हर दौर में बिल्कुल परफेक्ट एंड फिट बैठती है, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग पढ़ते हैं आगे क्या लिखा है। ऊपर दी गई साखी व इसके भाव अर्थ को समझकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तब आपका पहला प्रश्न क्या लिखा है, प्रस्तुत पंक्ति के अनुसार मनुष्य किस प्रकार दूसरों को अपना बैरी या शत्रु बना लेता है, यानी क्या ऐसा काम करता है कि जिसकी वजह से अगला इंसान जो सामने वाला है वो उसके लिए दुश्मन बन जाता है। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो आप इसका आंसर ऐसे लिखेंगे, जिसका मन शांत और शीतल नहीं है उसका संसार में हर कोई शत्रु है, ठीक है। यानी कि जो इंसान अपने मन को शांत नहीं रखता है ना, मतलब अच्छा इंसान नहीं है, जो गुस्सा रखता है अपने अंदर, क्रोध की भावना रखता है, बदले की भावना रखता है, उस इंसान का हर कोई दुश्मन होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको यहाँ सेकंड क्वेश्चन दिया गया है, दया भाव से आप क्या समझते हैं, दया भाव का क्या अर्थ है, तो इसका आंसर बताते हैं। चलिए अब इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे, दया भाव का अर्थ है कि लोगों के प्रति प्रेम और दया के भाव से है, यानी कि इसका अर्थ क्या है कि लोगों के प्रति दया और प्रेम के भाव से, अर्थात हमको सबके साथ मिलकर रहना चाहिए। यानी यहाँ पे दया भाव का अर्थ ये नहीं है कि आप किसी पर रहम खाएं, किसी पर तरस खाएं, नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे दया भाव का अर्थ है कि आप सबके साथ मिलजुल कर रहें, ज़रूरत पड़ने पर एक दूसरे की मदद करें, एक दूसरे का सपोर्ट करें, एक दूसरे के काम आए, यही इंसानियत है और यही हमारे जीवन का मकसद भी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, इस साखी से हमें क्या सीख मिलती है, तो चलिए देखते हैं कि इस साखी से हमें क्या सीख मिलती है। इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे, हमको सबके साथ मिलकर प्यार मोहब्बत से रहना चाहिए, एक दूसरे के दर्द को समझना चाहिए और मदद करनी चाहिए, ठीक है ना। तो इसका क्या मतलब है, यहाँ पे आप इस साखी से क्या समझते हैं, इस साखी से हम ये समझते हैं कि जब किसी को ज़रूरत पड़े तो हमें उसकी मदद करनी चाहिए, बिना कोई लालच किए, बिना कोई अपना स्वार्थ देखे, है ना, और बिना उसको जलील किए, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग इस सबको कर लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आपका लास्ट क्वेश्चन यहाँ लिखा है, गतिविधि कबीर की साखियों में से आपको सबसे अच्छी साखी कौन सी लगी और क्यों लगी, लिखिए। तो देखिए, मुझे इनकी पांच साखियों में जो सबसे अच्छी लगी है मैं उसको लिखूंगी, आपको जो सी अच्छी लगी है आप उसको लिखेंगे, ठीक है। जिस तरह से मैं अपना बताऊंगी कि मुझे क्यों अच्छी लगी है, इसी तरह से आपको जो पसंद आई है आप उसके बारे में भी बताएंगे कि आपको वो वाली साखी क्यों अच्छी लगी है, ठीक है। तो चलिए काम करते हैं, आंसर देख के वीडियो को फिनिश करते हैं। आप इसका आंसर यहाँ से लिख सकते हैं। मुझे जो पसंद आया वो ये आया, माला तो करे मैं फिरी जी फिरे मुख माही, मनुआ तो दोही दिसी फिरे ये तो सुमन नाही। यानी इसमें ये कहा गया था ना, ये हम लोग ने पिछली worksheet में पढ़ा था कि हम राम राम करते हैं या अल्लाह अल्लाह करते हैं या भगवान भगवान करते हैं, कुछ भी माला जपते हैं बैठ के, हाथ से माला को गिनते हैं और मुंह से ज़बान चलती रहती है हमारी, लेकिन उसके बावजूद हमारा दिमाग कहीं और होता है कि मान लीजिए मैं बोल तो रही हूँ राम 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 या भगवान भगवान या गॉड गॉड अल्लाह अल्लाह कुछ भी बोल रही हूँ और मेरे दिमाग में ये चल रहा है कि पता नहीं किसी और ने वीडियो डाल दी कि नहीं डाल दी, अगर डाल दी है तो उसके कितने व्यू हो गए। हम्म, तो क्या आपको लगता है कि मेरी वो प्रे जो मैं गॉड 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 या अल्लाह अल्लाह कर रही हूँ क्या वो कबूल होगी? नहीं होगी, ठीक है। तो यही चीज़ कबीर दास जी ने इस दोहे में समझाई थी और मुझे ये दोहा सबसे अच्छा इनका लगा, ये साखी इनकी सबसे अच्छी लगी। देखिए दोहा और साखी एक ही चीज़ है, आप कंफ्यूज नहीं होंगे। हम्म? अब क्यों अच्छी लगी थी उसका रीज़न ये है कि इसमें उन्होंने कहा है कि जब भी आप कोई काम करें तो उसे पूरी ईमानदारी से करें, अन्यथा वो काम व्यर्थ है। यानी अगर आप ज़रा सा भी उसमें बेईमानी उतर आते हैं, अगर आप ज़रा सी भी उसमें खोट करने लगते हैं तो इसका मतलब है वो काम आपका अच्छा नहीं होगा। एग्जाम्पल के तौर पे अब मैं आपको ये वीडियो पूरी ना समझा के सिर्फ और सिर्फ आंसर आंसर समझाऊँ और ये सोचूँ कि मैं अपना पल्ला बचा लूँगी, तो क्या इससे आप मेरी वीडियो देखेंगे? नहीं देखेंगे। यानी जहाँ मैंने अपने काम के साथ कोताही बरतना शुरू की वहीं आपने मेरी वीडियो को देखना बंद कर दिया है ना। तो कहने का क्या अर्थ है कि अगर आप कोई भी काम करें तो उसे पूरी ईमानदारी से करें। मैं वीडियो बना रही हूँ, जैसे मैं पहले के जी टू फिफ्थ क्लास की भी बनाती थी, अब मैंने वो बनाना बंद कर दी है क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे फिर से एग्जाम्स आ रहे हैं, सो अब मैंने उन्हें बनाना बंद कर दिया। लेकिन सिक्स टू एट मैं प्रॉपर बनाऊँगी। क्यों? क्योंकि मुझे पता है बच्चे मेरा वेट करते हैं, अगर मैं नहीं बनाऊंगी तो वो कैसे करेंगे, ठीक है। तो अब मैं अपने काम के प्रति ईमानदार हूँ, मेरे वीडियोस आप लोग देख रहे हैं, तो क्या है कि मैं ईमानदार हूँ तो मेरा काम पूरी तरह से अच्छा हो रहा है, जैसे मैं चाह रही हूँ मेरा काम वैसे हो रहा है। लेकिन अगर मैं यहीं अभी को, कोई कोताही बरतना शुरू कर दूँ या कुछ आनाकानी करना शुरू कर दूँ तो क्या आप मेरी वीडियोज़ को पसंद करेंगे? नहीं, फिर आप कोई और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, है ना। तो इस तरह से हमें जो भी काम करना है उसे अच्छे से करना है ताकि हम उसमें कामयाबी हासिल कर सके। कोई हमें ये ना कहे कि अरे आपने तो ये करा तो ये तो बेकार था, बेकार में अपना अपना टाइम वेस्ट किया है, है ना। क्योंकि जब हम कोई काम करते हैं उसे आधा अधूरा करते हैं ना, तो देखिए आधा काम करने में टाइम भी लग गया और उसके बाद हमने आधा किया नहीं तो वो व्यर्थ भी हो गया, तो ये वाला टाइम बिल्कुल व्यर्थ रहा ना हमारा। तो इसीलिए जब आप कोई काम करें तो उसे पूरी तरह से करें, अन्यथा वो काम बिल्कुल व्यर्थ है, उसे ना ही करें तो बेहतर है, ठीक है। तो इस तरह से मैंने अपनी पसंद का आपको बता दिया कि कौन सी साखी मुझे पसंद है, आप अपनी पसंद की लिखेंगे और इसी तरह से लिखेंगे कि वो आपको क्यों पसंद है। हुँ?
तो चलिए आज की worksheet को यही खत्म करते हैं। आज की वीडियो बस इतने अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.